मैं विनीता गुप्ता, राजकीय महिला पॉलिटेक्निक महाविद्यालय अजमेर से subject body perfection and yoga में आज मेरा टॉपिक है सन बाथ। सन बाथ धूप सेकने की प्रक्रिया को सन बाथ या सूर्य स्नान कह सकते हैं। वैदिक और पौराणिक काल से ही हिंदू धर्म में सूर्य का आध्यात्मिक महत्व रहा है। प्राचीन ग्रंथ अथर्ववेद में सूर्य स्नान को स्वस्थ रहने का कारगर तरीका बताया है। जो व्यक्ति सूर्योदय के समय सूर्य की लाल रेशमी रश्मियों का सेवन करता है, उसे कई रोग कभी नहीं हो सकते हैं। कहते हैं, जिस घर में सूरज की रोशनी नहीं जाती, उस घर में डॉक्टर जाता है, वहाँ कीटाणु पनपते हैं। सर्दियों में इसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है, क्योंकि यह शरीर को गर्मी देता है। धूप स्नान एक वैज्ञानिक प्रक्रिया होने के साथ साथ एक कला भी है। विदेशों में धूप स्नान बहुत अधिक लोकप्रिय है और लोग नियमित रूप से धूप स्नान करते हैं। प्राकृतिक सूर्य का प्रकाश हमारे स्वास्थ्य के लिए अत्यंत आवश्यक है और इसका पर्याप्त मात्रा में हमें नहीं मिलना हमारे स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकता है। सूर्य स्नान विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं के उपचार का प्राकृतिक उपचार है। इसकी कमी से शारीरिक व मनोवैज्ञानिक विकार उत्पन्न हो सकते हैं। सूर्य की किरणों के संपर्क में आने के कारण इससे सन बाथ थेरेपी भी कहा जाता है। सूर्य स्नान का समय एक विशेष समय पर और सुसंगत तरीके से सूर्य स्नान करना फायदेमंद हो सकता है। सूर्य स्नान का सर्वोत्तम समय सूर्योदय का समय है। यदि उस समय नहीं कर सकते हों तो सूर्यास्त के समय भी सूर्य स्नान कर सकते हैं, क्योंकि सुबह व शाम की धूप सूर्य स्नान के लिए उपयुक्त होती है। सुबह व शाम की सूरज की किरणों के संपर्क में 10 मिनट से लेकर 30 मिनट तक सूर्य स्नान किया जा सकता है। आरंभ में 10 मिनट करें, धीरे धीरे समय बढ़ाते जाएं। सूर्य स्नान गर्मियों में 10 से 15 मिनट और सर्दियों में 20 से 30 मिनट तक करना उत्तम रहता है। सबसे अच्छा समय सुबह 8 बजे से पहले और शाम को 5 बजे के बाद होता है। सूर्य स्नान के नियम। सूर्य स्नान के समय सिर छाया में होना चाहिए। सूर्य की किरणें सीधी सिर पर नहीं पड़नी चाहिए, इसलिए सिर को गीले रुमाल से या कपड़े से ढक लेना चाहिए या पानी से धो लेना चाहिए। सूर्य स्नान के बाद थोड़ी देर छाया में रहना चाहिए और फिर पानी से स्नान करना चाहिए। सूर्य स्नान का समय धीरे धीरे बढ़ाना चाहिए। सूर्य स्नान से पहले एक गिलास पानी पीना चाहिए और अपने आप को हाइड्रेट रखना चाहिए। अच्छे परिणाम प्राप्त करने की सूर्य स्नान प्रतिदिन करने के लिए सूर्य स्नान प्रतिदिन करना चाहिए।
सूर्य की किरणें हमारे नाड़ी तंत्र या स्नायु मंडल का संचालन करके आवश्यक ऊर्जा प्रदान करती है। इसका सबसे ज़्यादा लाभ तब होता है जब किरणों का संपर्क रीढ़ की हड्डी पर ज़्यादा होता है। इससे स्नायुमंडल ऊर्जावान होता है, इसलिए अधिक धूप रीढ़ की हड्डी पर पड़नी चाहिए। नेक्स्ट है, जितनी देर धूप स्नान करना है उसके चार भाग करके पीठ के बल, पेट के बल, दाहिनी करवट व बाईं करवट से धूप लेनी चाहिए, जिससे सारे शरीर पर धूप समान मात्रा में लग सके। सूर्य स्नान करते समय शरीर पर कम से कम वस्त्र होने चाहिए, जिससे धूप सारे शरीर पर समान मात्रा से लगे, या फिर हल्के सूती कपड़े होने चाहिए जो सूर्य की किरणों को अवशोषित करने में सहायक हों, जिससे स्नान का पूरा लाभ प्राप्त हो सके। सूर्य स्नान करते समय शरीर की मालिश भी की जा सकती है। हफ्ते में एक दिन सूर्य की किरणों के नीचे बैठकर सरसों के तेल से पूरे शरीर की मालिश करें, इससे अधिक लाभ मिलता है। सूर्य स्नान के लाभ। सूर्य की किरणों में विटामिन डी मिलता है, जिससे हड्डियाँ और दांत मजबूत होते हैं। सूर्य के संपर्क से शरीर को प्राकृतिक रूप से विटामिन डी बनाने में मदद मिलती है। यह विटामिन शरीर के लिए अति आवश्यक है, क्योंकि विटामिन डी सिर्फ भोजन से प्राप्त करना मुश्किल होता है। यह कुछ खास मछलियों और अंडे की जर्दी में ही विद्यमान होता है। इसलिए विटामिन डी प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से सूरज का संपर्क सबसे प्राकृतिक तरीका है। विटामिन डी शरीर में कैल्शियम के अवशोषण में भी सहायक होता है, जिससे हड्डियाँ मजबूत होती हैं। यह ऑस्टियोपोरोसिस और गठिया को रोकने में मदद करता है। हड्डियाँ जितनी मजबूत होएगी, शरीर उतना ही सुडौल और मजबूत बनेगा। नेक्स्ट है, सूर्य स्नान से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, तनाव दूर होता है, उच्च कोलेस्ट्रॉल की समस्या दूर होती है, उच्च रक्तचाप की शिकायत नहीं रहती है, अवसाद के लक्षण कम होते हैं, क्योंकि धूप शांत भावनाओं को बढ़ावा देती है, जिससे मूड अच्छा रहता है। सूर्य स्नान के बाद नींद अच्छी आती है, रक्त परिसंचरण में सुधार करने में मदद करता है। नेक्स्ट है, सूर्य स्नान त्वचा के विकारों को दूर करने में फ़ायदेमंद होता है। इसकी किरणों में अद्वितीय उपचार शक्ति होती है, जैसे सोरियासिस, एक्जिमा, मुहासे आदि। गर्भवती महिलाएं नियमित रूप से सूर्य स्नान ले सकती हैं।
धूप स्नान के बाद जल स्नान करने से शरीर की मृत कोशिकाएँ अर्थात डेड सेल्स के हटने में मदद मिलती है। धूप स्नान के साथ साथ शरीर की मालिश एक उपयोगी उपचार है। इससे शरीर में स्फूर्ति बनी रहती है और शरीर ऊर्जावान बनता है। त्वचा कांतिमय होती है और चेहरे पर तेज आता है। सूर्य की किरणों में रोगों को दूर करने की अधिक शक्ति होती है। इससे त्वचा के रोम छिद्र खुल जाते हैं और शरीर में संचित दूषित पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। अब हम बात करेंगे सूर्य स्नान करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सूर्य स्नान करते समय रखने योग्य बातें या सावधानियाँ। सबसे पहले है, ज़्यादा देर या अत्यधिक तेज़ धूप में ना बैठें। इससे त्वचा पर लाल दाने, चकत्ते या खुजली हो सकती है। सनबर्न भी हो सकता है जो दर्दनाक होता है। छाले भी हो सकते हैं। यह शरीर के सभी हिस्सों पर, यहाँ तक कि होठों को भी प्रभावित कर सकता है। अत्यधिक धूप सेकने से झुर्रियाँ, त्वचा के धब्बे और कभी-कभी त्वचा कैंसर भी हो सकता है। एलर्जी या त्वचा पर रैशेस होने पर सूर्य स्नान नहीं करना चाहिए। लंबे समय तक धूप में रहने पर पानी पीना चाहिए और अपने आप को हाइड्रेट रखना चाहिए। अधिक गर्मी महसूस होने पर छाया में आ जाना। टमाटर का सेवन करना चाहिए। इसमें लाइकोपिन होता है जो अल्ट्रावायलेट रेज से लालिमा को रोकने में मदद करता है। सूर्य स्नान खुले स्थान पर लेना चाहिए जहां पर जोर की हवा न आती हो। भोजन करने के एक घंटे पहले और दो घंटे बाद सूर्य स्नान नहीं करना चाहिए। सूर्य स्नान करते समय यदि सर दर्द या अन्य किसी प्रकार का कष्ट होने लगे या परेशानी लगे तो सूर्य स्नान नहीं करना चाहिए। Thank you.